नमस्कार दोस्तों, Anand Study Online channel में आप लोग का स्वागत है। तो बहुत सारे लोग का कंफ्यूजन बन रहा है इस छुट्टी वाले दिन में कि पढ़ाई मेरा नहीं हो रहा है। हम सोच करके आए थे कि क्लास अभी छूटा हुआ है तो घर में जाकर के पढ़ लेंगे, और दीपावली छठ में खास करके बहुत सारा का पढ़ाई छूट जाता है और कवर नहीं हो पाता है। जैसे आप लोग ने गौर किया होगा, दशहरा, दीपावली, छठ का जो पर्व होता है ये सब एक लॉन्ग टर्म पर्व है, यानी कि इसमें क्लास कोचिंग में बहुत सारा छुट्टी दिया जाता है कि आप लोग जाइए घर पर एंजॉय करें। लेकिन बहुत सारे ऐसे छात्र होते हैं जो कि प्रेशर में आकर के बैग में उतना सामान नहीं भर पाते जितना कि वो बुक लेकर के अपने घर में जाते हैं और सोचते हैं कि हम इस बुक को कवर करेंगे उस छुट्टी वाले दिन में, जबकि ऐसा हो नहीं पाता है। और वो दिन भर रात भर यही सोचते रहते हैं कि मेरा पढ़ाई नहीं हो पाया, मेरे चैप्टर खत्म नहीं हो पाया, मेरा टॉपिक हम सोचे थे पढ़ करके आएंगे, करंट अफेयर्स का बुक ले आते हैं कि छुट्टी वाले दिन में हम पूरा करंट अफेयर्स को खत्म कर देंगे, जबकि ऐसा हो नहीं पाता है। तो ऐसा किस लिए क्यों नहीं होता है, ये एक माहौल पर डिपेंड करता है, एक वातावरण पर डिपेंड करता है। आप जहां पर है वहां सभी लोग इंजॉय कर रहे हैं और आप सिर्फ पढ़ने बैठ जाइएगा तो हो सकता है कि आपका माइंड अच्छा से वहां पर नहीं काम कर पाएगा। तो कहीं ना कहीं आप भी गलती करते हैं जब छुट्टी वाले दिन में आप पढ़ने का प्रयास करते हैं। तो कोशिश करिए कि काफी ज्यादा जो है मतलब स्टडी करने का प्रयास नहीं करिए छुट्टी वाले दिन में, एक समय लिमिट करिए, यानी कि सुबह वाला समय जो होता है बहुत खास होता है, उस समय ना आपका दोस्त तंग करेगा, ना आपका कोई ऑनलाइन क्लास चलेगा, ना ही आप खुद तंग हो पाएंगे। तो सुबह सुबह जब आप उठते हैं, यानी कि जब भी आप उठते हैं उसके 2-3 घंटे बाद तक भी अगर आप 1-2 घंटे का स्टडी छुट्टी वाले दिन में कर ले रहे हैं तो कहीं भी आपके साथ दिक्कत नहीं आएगा। पूरा दिन आप इंजॉय करिए, आप आराम से चैन से सो पाइएगा, यानी चैन का नींद भी आपको आ पाएगा कि हम पढ़ाई भी कर लिए हैं, साथ में हम इंजॉय भी करते चल रहे हैं। तो खास करके जो दीपावली का पर्व होता है, आप सोचिएगा कि हम दीपावली के दिन पढ़ें, यानी जिस दिन दीपावली है उस दिन पढ़ने, तो ये नहीं हो पाएगा क्योंकि इतना ज्यादा वहां पे बम फूटेगा आपके पास में कि आपका दिमाग भी मतलब काम नहीं करेगा। तो आपको ये समझना होगा कि हम पूरा दिन नहीं पढ़ सकते हैं, लेकिन एक लिमिट समय तक हम अपना पढ़ाई को जरूर जारी रखें। आप लोग गौर करिए कि बहुत ज्यादा टॉपिक आप लोग को नहीं कवर करना है, जो भी आपका इंटरेस्टिंग टॉपिक है। अगर आप घर जाने वाले हैं छुट्टी वाले दिन में तो आप कोशिश करिए कि वही सब लेकर के जाए ना जो जिसमें हमको रिवीजन करना रहे। ये नहीं कि आप कोई नया टॉपिक आप पढ़ना शुरू करेंगे, मैथ आपका बोरिंग है, मैथ को आप कवर करेंगे छुट्टी वाले दिन में, तब दिक्कत है। जीके का कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक उठा लीजिए, करंट अफेयर्स को ले लीजिए, नॉर्मल विविध का कोई टॉपिक उठा लीजिए, कोई ऐसा पतला सा बुक ले जाइए जो कि आपको पढ़ना जरूरी भी था आपके एग्जाम के लिए, और नहीं भी पढ़ेंगे तो उतना दिक्कत नहीं है, मतलब कि नॉर्मल रूप से आप उसको लेकर के चल सकते हैं। यही काम होता है। आप मैथ बनाने लगिएगा, बहुत सारा चीज सीखना स्टार्ट कर दीजिएगा, क्लास लेना आप स्टार्ट कर दीजिएगा छुट्टी वाले दिन में, खास करके दीपावली छठ में, तो आप नहीं समझ पाइएगा, आप पर प्रेशर बनेगा और पढ़ने का तो जरा सा भी आपका मन नहीं करेगा।
फिर आप लोग सोचिएगा कि पढ़ने का टाइमिंग हम लोग कितना दें, तो 2 से 3 घंटा अगर आप छुट्टी वाले दिन में पढ़ रहे हैं, यानी कि आप अगर फ्री हैं, बाकी सब लोग भी जैसे देखिए कि ऐसा नहीं है कि आपके लिए सिर्फ छुट्टी हुआ है, सारे पूरे हिंदुस्तान के लिए छुट्टी होता है, बड़ा बड़ा छुट्टी जितना भी होता है, तो 15-20 दिन का जो गैप होता है इसमें आप लोग 2 से 3 घंटा पर डे स्टडी कर पा रहे हैं तो आप बहुत लोग से ऑटोमेटिक आगे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग इस चीज़ से नहीं समझ पाते हैं कि दीपावली है तो पढ़ना ही छोड़ देते हैं, छठ है तो पढ़ना ही छोड़ देते हैं, वो छोड़ ही देते हैं। और फिर जब वो एक रूटीन में आते हैं, यानी छठ खत्म होता है उसके बाद धीरे धीरे वो पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो आपका रेगुलरिटी मेंटेन करने के लिए
रोज 2 घंटा, 1 घंटा, 1.5 घंटा जितना भी हो पा रहा है आपसे, वो जरूरी होता है पढ़ना, ताकि आप मतलब अचानक फिर शुरू ना करें, अचानक आपका कोई चीज खत्म ना हो जाए। तो पढ़ाई का ये रूटीन एक आपके सामने आप लोग पढ़ने का प्रयास करिएगा।
सुबह सुबह ही आप लोग
दोस्त बुलाएगा भी तो आपको 10 बजे के बाद ही बुलाएगा, शाम 5 बजे के बाद ही बुलाएगा, तो उतना दिक्कत आपके साथ नहीं हो पाएगा। आप खुशी से किसी चीज को एंजॉय कर पाएंगे, दीपावली मना पाएंगे, छठ का त्यौहार मना पाएंगे। और दीपावली छठ का त्यौहार बहुत बड़ा त्यौहार होता है हिंदू धर्म के लिए और इसको बहुत ही धूमधाम से आपको मनाना भी चाहिए। तो मेरे तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं आप लोग के लिए दीपावली और छठ के लिए स्पेशल, और पढ़ाई के लिए आप लोग का मेहनत बरकरार रहे, बस सब चीज आप खुशी से मना पाइएगा, हर चीज मेंटेन होगा। और जब दीपावली छठ का पर्व खत्म हो जाएगा उसके बाद आप फिर से एक राह पर चलने लगेगा जो आप पहले से चल रहे थे, कहीं भी कोई दिक्कत या रुकावट आपके सामने नहीं।
आप लोग
ज्यादा कंफ्यूज है फिर भी मन नहीं लग रहा है तो Anand Study Online का पढ़ा हुआ जितना वीडियो है सब देख लीजिए, फिर आपका बहुत सारा डाउट दूर हो जाएगा, पढ़ने का मन करने लगेगा। बहुत सारा ऐसा तरीका हम बता चुके हैं, बुक ऐसा सजेस्ट कर चुके हैं जो कि आप जानिएगा कम से कम, अभी तो छुट्टी के बाद पढ़ने का तो कम से कम मन करेगा। तो Anand Study Online के प्लेलिस्ट में जाकर के जो भी आपके जरूरत की वीडियो है उसको जरूर आप लोग देखिए, बहुत आप लोग का हेल्प हो जाएगा।
हो जाएगा वहाँ।
वीडियो को यहीं तक, फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी डाउट या कंफ्यूजन आपके मन में पढ़ाई संबंधित या आप बोर हो रहे हैं तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, उसका रिप्लाई हो जाएगा। और ज्यादा आपका डाउट आएगा तो फिर से उस पर एक वीडियो बन जाएगा। मिलेंगे फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।